ये आयरस लिली देखो कितनी सुंदर है, कितनी प्यारी। इसकी बनावट कितनी अच्छी है फूल की, बहुत ही सुंदर। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, अगर आपको भी अपने पौधे में इसी तरह फूल चाहिए और फूलों का साइज़ भी बड़ा चाहिए, देखो कितने बड़े बड़े साइज़ के गेंदे हैं। ये गेंदा मैंने कटिंग से ही लगाया था। तो यहाँ पे ये मेरा एक लिली का पौधा है पीछे, तो मैंने सोचा जब तक वो होता है, उसका सीज़न आता है, तब तक मैं इसमें गेंदा लगा देती हूँ। तो मैंने कटिंग्स लगा दी थी। तो देखो मतलब कितने अच्छे हैं, खिल रहे हैं। तो अगर आपको भी इसी तरह आ, किसी भी पौधे में बड़े बड़े फूल चाहिए और ढेरों फूल चाहिए तो आपको उसमें कौन सा फर्टिलाइज़र डालना चाहिए, ये मैं आज आपको बताऊंगी। गुड़ाई तो खैर करनी चाहिए हमें हर पौधे में, और ये सब पौधों के लिए है, किसी भी पौधे के लिए। तो इसके लिए हमें फूल चाहिए ज़्यादा और फूलों का साइज़ बड़ा चाहिए तो हमें ज़रूरत होती है पोटास की, पोटेशियम की। तो बाज़ार में ऑर्गेनिक पोटेशियम भी काफ़ी मिलते हैं, और लेकिन मैं आपको घर का ही बता रही हूँ कि घर में आप आ, किस चीज़ को यूज़ करें, किस चीज़ से आ, अपने पौधे के जो साइज़ होता है आ, बड़ा कर सकते हैं, खूब फूल पाने के लिए आ, उस चीज़ को यूज़ कर सकते हैं। तो वो है ये सूखे केले के छिलके जो हम सभी के घर में मिल जाएंगे। ये मैंने बहुत सुखा लिए थे, हाँ, क्योंकि मतलब ऐसे सूखे ही रखती तो ये इतने दिन तक स्टोर नहीं रह पाते, तो इसलिए मैं ऐसे मतलब सुखा के रख देती हूँ। प्याज के छिलके भी और केले के छिलके भी मैं खूब सुखा उखा कर रख देती हूँ, ताकि जब ज़रूरत हो तब यूज़ कर लो। तो उसके लिए हमें कुछ भी नहीं करना है, एक बाल्टी लेनी है, बाल्टी में पानी डालना है और उसमें सिर्फ इनको भिगा देना है ये। और इसको आप दो दिन रख सकते हैं क्योंकि सर्दी बहुत है, तो दो दिन में ये बहुत आराम से आपका तैयार हो जाएगा। इसमें चाहे आप कोई और चीज़ मिलाना चाहे, किसी भी और वेजिटेबल का छिलका, तो आप वो मिला सकते हैं। तो दो दिन बाद फिर आप इसको यूज़ कर सकते हैं। मैं तो अभी यूज़ नहीं करूँगी क्योंकि मैंने अभी ही मिक्स जो मेरे फ्रूट के छिलके थे उनका ही फर्टिलाइज़र मैंने इनमें डाला था। तो ये मैं आपको सिर्फ बताने के लिए कर रही हूँ कि मतलब आप इस तरह केले के छिलके का, क्योंकि जो केले के छिलके होते हैं वो पोटेशियम से भरपूर होते हैं, उनमें पोटेशियम बहुत ज़्यादा मात्रा में पाई जाती है, जो हमारे जो फूलों की ग्रोथ और फूलों का साइज मतलब काफ़ी बड़ा करने में हाँ हमारी मदद करते हैं। देख रहे होंगे आपकी कितने बड़े बड़े साइज के फूल खिल रहे हैं, बहुत ही बड़े बड़े साइज के हैं, दिख ही रहे होंगे ना। एक ही पौधा है ये, दो तीन पौधे नहीं है, सिर्फ एक पौधा है और पौधा भी कटिंग से लगा हुआ है और कलियां भी बहुत आ रही है। वजन से पौधे का ये देखो इस तरह से मतलब ये झुक गया। तो जब भी हमें फर्टिलाइज़र डालना है तो उससे पहले हमें गुड़ाई करनी है अपने पौधे में। गुड़ाई करने के बाद तब डालना है, क्योंकि मैंने अभी कुछ दिन पहले डाल दिया था इसलिए मैं अभी डाल नहीं रही हूँ। तो ये जो फर्टिलाइज़र मैं किसी और प्लांट में दूंगी।
तो अगर ये तैयार हो जाएगा एक दो दिन में तब मैं आपको बताऊँगी। और जो मैंने वो उसका फर्टिलाइज़र बनाया था ना, वो भी मैंने डाल दिया था अपने पालक में, क्योंकि वो जो मूंगफली और मेथी का लिक्विड फर्टिलाइज़र तैयार किया था, वो जो अगर हम हरी सब्जियों की ग्रोथ के लिए डालते हैं ना तो उनसे उनकी ग्रोथ काफ़ी अच्छी होती है तो वो मैंने उसमें डाल दिया था। तो इस तरह से अगर आपको किसी भी फूल में फूल ज़्यादा चाहिए, फूलों का साइज़ बड़ा चाहिए तो आप ये केले के छिलके का फर्टिलाइज़र बना कर डाल सकते हैं। आप इसे पीस कर भी डाल सकते हैं, लेकिन लिक्विड ज़्यादा जल्दी असर करता है और बाज़ार में बहुत सारे मतलब ऑर्गेनिक जो पोटाश होती है, ऑर्गेनिक पोटाश भी काफ़ी मिलती है, लेकिन मैं बाज़ार से नहीं ख़रीदती, मुझे जब भी वो होता है मैं ऐसे घर में ही तैयार कर लेती हूँ। केले के छिलके सुखा कर रख देती हूँ, जब ज़रूरत हुई केले के छिलके भिगाए और उसका लिक्विड फर्टिलाइज़र बनाया और इस तरह से डाल दिया। तो इस तरह से आप भी कर सकते हैं। और चाहे तो आप इसे मिक्सी में पीस के इसका पाउडर भी बना सकते हैं। और मुझे लगता है कि अब तो शायद ये बाज़ार में भी इसका केले के छिलके का पाउडर शायद <laughs> मिलने लग गया होगा। मैंने तो पता नहीं किया, ना ही मुझे मालूम है कि मिलता है कि नहीं मिलता है, लेकिन शायद मुझे लगता है मिलने लग गया होगा। तो इस तरह से आप बना सकते हैं और इस तरह से अपने प्लांट में गुड़ाई करके अच्छे से डाल सकते हैं। तो आपके पौधों में भी खूब अच्छे अच्छे बड़े बड़े साइज़ के फूल खिलेंगे। देखो मेरे पेपर फ्लावर भी कितने अच्छे खिल रहे हैं। ये सारे कटिंग से लगे हुए गेंदे मेरे काफ़ी अच्छे चल रहे हैं। जो मैंने ख़रीद के लाई थी वो मैंने काट दिए यहाँ से, उनकी मैंने कटिंग कर दी, पता नहीं शायद अब होंगे कि नहीं होंगे। ये देखो, ये मैंने काट दिए हैं। बाकी जो मेरे खुद के लगे हुए गेंदे हैं कटिंग से वो काफ़ी अच्छे हो रहे हैं, काफ़ी अच्छे चल रहे हैं और साइज़ भी बहुत बड़ा बड़ा है। देखो देखो कितना बड़ा साइज़ है। ये सब भी मतलब अपने वजन से झुक गए हैं। ये इनमें ऐसे कीड़े आके लग जाते हैं ये, तो कितना बड़ा साइज है।